नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नया फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं 5G ऑक्शंस के बारे में बताऊंगा। आपको बताएं, भारत के अंदर अभी तक अपने 5G service को लॉन्च नहीं किया गया है और इसके पीछे का जो मेन कारण है कि भारत के अंदर गवर्नमेंट की तरफ से अभी भी 5G spectrum का ऑक्शंस नहीं किया गया है। आपको पता है, भारत के अंदर अगर किसी भी टाइप का telecom सर्विस प्रोवाइड करना है तो कंपनीज को, जो telecom कंपनीज है उनको गवर्नमेंट की तरफ से एक हाई वैल्यू पे करके उन्हें स्पेक्ट्रम को खरीदना होता है, जो स्पेक्ट्रम को वो बाद में अपने नेटवर्क के ऊपर यूज़ करते हैं और ये स्पेक्ट्रम का प्राइस हज़ारों करोड़ों में होता है। दोस्तों, 5G service का टेस्टिंग जो है वो telecom कंपनी ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है, जो लैब बेस्ड टेस्टिंग है वो कंप्लीट कर लिया है। अगर मैं VI company की बात करता हूँ तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट जो हमें देखने के लिए मिला है वोडाफोन आइडिया कंपनी की तरफ से। बाकी सारे कंपनी के पास से भी कुछ अच्छे रिजल्ट यहाँ पर हमारे पास निकल के आए हैं 5G के ऊपर। लेकिन अगर मैं ऑफिशियल लॉन्च की बात करता हूँ तो वो लॉन्च होने से पहले सबसे पहले गवर्नमेंट की तरफ से 5G spectrum का ऑक्शंस करना होगा, जिसके अंदर जो telecom कंपनीज है वो कौन सा स्पेक्ट्रम एक्वायर करेंगे उसका जो लिस्ट है वो हमारे पास निकल के आ जाएंगे। उसके बाद जो telecom कंपनीज है वो उस पर्टिकुलर स्पेक्ट्रम को, जो telecom कंपनी जो स्पेक्ट्रम खरीदा है उस स्पेक्ट्रम को वो मिलने अपने मोबाइल टावर्स के ऊपर डिप्लॉय करेंगे और अपने 5G service को स्टार्ट करेंगे। दोस्तों, ये जो पर्टिकुलर ऑप्शन है ये काफ़ी पीछे चला गया है, मतलब 2020 साल के अंदर ये होने वाला था, पैंडमिक के कारण से नहीं हो पाया, 2021 के अंदर भी नहीं हो पाया, फाइनली 2022 के अंदर हमें देखने के लिए मिला है। दोस्तों, ये 5G spectrum का ऑप्शंस जो है वो थोड़ा डिले इसी कारण से हुआ था कि ट्राई मतलब telecom regulatory authority of India की तरफ से कौन सा स्पेक्ट्रम का प्राइस कितना होने वाला है उसका जो रिकमेंडेशन है वो मेनली ट्राई की तरफ से दिया जाता है। तो वो रिकमेंडेशंस देने में काफ़ी ज़्यादा लेट कर दिया, लेकिन फाइनली वो रिकमेंडेशंस ऑलरेडी हमारे पास आ चुका है। तो 5G spectrum का ऑप्शंस कब होने वाला है, चलिए 5G options के ऊपर पूरा जो डिटेल्स है इस वीडियो के अंदर जान लेते हैं। आशा करते हैं वीडियो जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, हमारे और आपके चैनल Tech Scan पर चल रहा है एक मेगा गिव है जिसके अंदर आपको मिलने वाला है एक ब्रांड न्यू iPhone 12। गिव के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन पर पहला लिंक पर क्लिक करो, वीडियो को देखो, टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो करो और आपको मिल सकता है एक ब्रांड न्यू iPhone 12। चलिए वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, ट्राई मतलब telecom regulatory authority of India की तरफ से जो रिकमेंडेशंस यहाँ पर दिया गया है उससे telecom कंपनी बिल्कुल भी खुश नहीं है। Telecom कंपनी का ये मांगना था कि जो ट्राई की तरफ से रिकमेंडेशंस दिया गया है बहुत सारे ऐसे स्पेक्ट्रम है जो काफ़ी ज़्यादा ओवर प्राइस्ड है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं 700 मेगाहर्ट्ज़ स्पेक्ट्रम की बात करता हूँ तो वहाँ पर 40% का प्राइस रिडक्शन हमें देखने के लिए मिला है, लेकिन telecom कंपनीज की तरफ से बताया गया है कि यहाँ पर ऑलमोस्ट 70 टू 80% का प्राइस रिडक्शन करने की ज़रूरत थी, लेकिन ट्राई की तरफ से ऐसा नहीं किया। उसके बाद COAI मतलब cellular operator association of India जो मेनली रिप्रेजेंट करते हैं तीन प्राइवेट telecom कंपनी जियो, एयरटेल और वोडाफोन आइडिया को, उनकी तरफ से ट्राई को रिक्वेस्ट किया गया कि आप जो रिकमेंडेशंस यहाँ पर दिए उसे फिर से रिकंसिडर कीजिए, थोड़ा सा प्राइस और ज़्यादा कम कीजिए। लेकिन ट्राई की तरफ से डायरेक्टली बता दिया गया है कि हम इसके बाद रिकमेंडेशंस और नहीं बदलेंगे, जो हम दिया है उसी से ही आपको परचेस करना होगा। तो telecom कंपनी नाखुश है। तो यहाँ पर एक बड़ा सवाल आ जाते हैं गवर्नमेंट के पास कि telecom कंपनी क्या ज़्यादा अमाउंट ऑफ 5G spectrum खरीदेंगे।
क्योंकि देखिए 2021 साल के अंदर जो स्पेक्ट्रम का ऑप्शन हुआ था, या अगर मैं 2016 साल की भी बात करता हूँ जहाँ पर 4G spectrum का ऑप्शन हुआ था, वहाँ पर कुछ ऐसे स्पेक्ट्रम बैंड है जो बहुत ज़्यादा एफिशिएंट बैंड है, लेकिन ट्राई की तरफ से उसका प्राइसिंग थोड़ा हाई रखने की वजह से जो telecom कंपनीज है वो वो पर्टिकुलर स्पेक्ट्रम को खरीदे ही नहीं। फॉर एग्जाम्पल 700 मेगाहर्ट्ज वाला स्पेक्ट्रम बैंड जो काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट बैंड है, लेकिन उसका दाम, उसका प्राइस इतना ज़्यादा रखा गया था कि कोई telecom कंपनी वो पर्टिकुलर स्पेक्ट्रम बैंड को खरीदा ही नहीं। तो ये चीज़ जब होते हैं तो गवर्नमेंट को एक ह्यूज अमाउंट ऑफ लॉस होते हैं, क्योंकि यही स्पेक्ट्रम ऑक्शन से गवर्नमेंट को काफ़ी सारे अमाउंट मिलते हैं और वो बिल्कुल भी कम नहीं होते। सिंपली अगर मैं 5G spectrum ऑक्शन की बात करता हूँ तो गवर्नमेंट को मिनिमम यहाँ पर से 7.5 लाख करोड़ रुपए मिलने वाला है। तो इतना सारा पैसा, मतलब अगर हर एक स्पेक्ट्रम बिक जाते हैं तो गवर्नमेंट को ज़्यादा फायदा होंगे, गवर्नमेंट को ज़्यादा यहाँ पर इनकम होंगे। अगर एक भी स्पेक्ट्रम में अनसोल्ड कंडीशन के अंदर रहते हैं तो उससे गवर्नमेंट का नुकसान होंगे। जब ऐसा चीज़ हुआ था 2021 साल के अंदर, जो 700 मेगाहर्ट्ज वाला स्पेक्ट्रम है वो बिका ही नहीं, तब डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन की तरफ से ट्राई को ये जवाबदेही करने के लिए बोला था कि आपको कौन कहा था कि इतना ज़्यादा प्राइस रखे ताकि कोई telecom कंपनी से परचेज ना करे। मतलब क्या कुछ चीज़ अंदर में चलते हैं, आप एक बार सोच कर देखिए। अगर मैं 5G ऑप्शंस की बात करता हूं तो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन की तरफ से कोई भी ऐसे ऑफिशियल अपडेट निकल के नहीं आए हैं, लेकिन कुछ सोर्सेस के मुताबिक जून महीने के फर्स्ट हाफ के अंदर, मतलब 15 तारीख से पहले ही हमें मेनली 5G spectrum का ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, जब भी 5G spectrum का ऑप्शंस होंगे, telecom कंपनी कितने अमाउंट ऑफ स्पेक्ट्रम खरीदेंगे ये दिक्कत वाली बात है, क्योंकि अगर telecom कंपनी अपने बजट के अंदर 5G spectrum को नहीं पाते तो वो नहीं परचेस करेंगे 5G spectrum या 5G service भारत के अंदर लॉन्च ही नहीं होंगे। वो डिपेंड करते हैं telecom कंपनीज के ऊपर। अगर ट्राई की तरफ से दिया हुआ रिकमेंडेशन या जो स्पेक्ट्रम का प्राइसिंग है वो अगर थोड़ा ज़्यादा हो जाते हैं तो इसके लिए गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा मुश्किल में पड़ सकते हैं। अभी देखते हैं telecom कंपनी कितना अमाउंट ऑफ स्पेक्ट्रम यहाँ पर परचेस करते हैं और कब वो अपने 5G service को लॉन्च करते हैं। लेकिन ये ऑलमोस्ट कॉन्फर्म है कि जून महीने के फर्स्ट हाफ, मतलब 15 तारीख से पहले ही हमें मेनली 5G spectrum का ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएंगे। इसके ऊपर अगर कोई बड़ा अपडेट आते हैं तो मैं डेफिनेटली आपको बताऊंगा। आशा करते हैं ये वीडियो देखने के बाद ऑप्शंस के अंदर क्या कुछ चीज़ होते हैं मैंने पूरा डिटेल्स आपको बता दिया। तो अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को SBIRE करके पास में लाइक उनको दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye, take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसे कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।